Brought to you by Infinix.
Infinix पर वेरी गुड ऑफर मिला है। You can't bear to miss it.
Jasprit Bumrah चोटिल हैं। world cup से ठीक पहले आई इस खबर से देश के क्रिकेट फैंस काफ़ी निराश हुए। स्ट्रेस फ्रैक्चर के चलते Bumrah world cup से बाहर हुए और फिर शुरू हुई उनके रिप्लेसमेंट की तलाश। तमाम बॉलर्स पर चर्चा हुई, deepak chahar, mohammad siraj, Shami जैसे कई नामों का जिक्र आया और इन तमाम चर्चाओं के बाद खत्म हुई India versus South Africa T twenty international series. इस सीरीज के खत्म होने के बाद कैप्टन rohit sharma ने कहा, Bumrah world cup से बाहर हो गए हैं तो हमें एक ऐसा बॉलर ढूंढना होगा जिसके पास ऑस्ट्रेलिया में बॉलिंग करने का अनुभव हो। अभी हम नहीं जानते वो बॉलर कौन होगा, हम ऑस्ट्रेलिया जाएंगे और फिर ये तय करेंगे। रोहित का ये बयान देखेंगे तो कई चीज़ें क्लियर हो जाएंगी और इस बयान के आधार पर ही कुछ प्लेयर्स की राह मुश्किल होती दिख रही है। ऑस्ट्रेलिया में बॉलिंग के अनुभव को देखेंगे तो Shami और सिराज के पास वहां बॉलिंग का ठीक ठाक अनुभव है, जबकि deepak chahar ने अभी तक ऑस्ट्रेलिया में बहुत कम बॉलिंग की है। चाहर ने यहाँ तीन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में बॉलिंग की है। इन मैच में उन्होंने बारह ओवर फेंके हैं जिनमें एक सौ ग्यारह रन बने हैं और सिर्फ एक विकेट आया है। बाकी दोनों बॉलर्स की बात करें तो Shami ने यहाँ एक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में छियालीस रन देकर कोई विकेट नहीं लिया है, जबकि आठ टेस्ट में उनके नाम इकतीस विकेट्स हैं। वनडे की बात करें तो Shami ने यहाँ चौदह मैच में बाईस विकेट झटके हैं। वहीं सिराज ने तो अपना टेस्ट डेब्यू ही ऑस्ट्रेलिया में किया था। यहाँ पर सिराज ने कुल तीन टेस्ट खेले हैं। इन मैच में सिराज के नाम तेरह विकेट हैं, जबकि इकलौते वनडे में उन्होंने दस ओवर में छिहत्तर रन दिए हैं और कोई विकेट नहीं मिला। इन आंकड़ों से साफ है कि Bumrah के रिप्लेसमेंट की रेस में Shami सबसे आगे चल रहे हैं, स्पेशली उस पैमाने पर जिसे खुद कैप्टन रोहित ने सेट किया है। और इस मामले में deepak chahar सबसे पीछे हैं। Shami अगर पूरी तरह से फिट नहीं हो पाए तो ऑस्ट्रेलिया के अनुभव के आधार पर सिराज अगले ऑप्शन हो सकते हैं। इन दोनों बॉलर्स के पास ऑस्ट्रेलिया में बॉलिंग करने का अनुभव है, भले ही अनुभव क्रिकेट के इस फॉर्मेट में नहीं है, लेकिन इन दोनों ने ऑस्ट्रेलिया में बॉलिंग की हुई है। और कैप्टन रोहित ने साफ कर ही दिया है कि उनकी प्राथमिकता वो बॉलर हैं जिनके पास ऑस्ट्रेलिया में बॉलिंग का अनुभव हो। और इस आधार पर यंग सेंसेशन उमरान मलिक के बचे खुचे चांस भी खत्म होते दिख रहे हैं। उमरान के पास ऑस्ट्रेलिया में बॉलिंग का अनुभव नहीं है। चाहर के world cup ना खेलने के पीछे एक और बड़ा कारण समझ में आ रहा है। चाहर और भुवी लगभग एक तरह के बॉलर हैं, ऐसे में इन दोनों को टीम में रखने का बहुत सेंस नहीं बनता। भुवी टीम के सीनियर बॉलर हैं, ऐसे में उन्हें पहली प्राथमिकता मिलना तय माना जा रहा है। वैसे रोहित का ये पैमाना देखें तो अर्शदीप और हर्षल के पास भी ऑस्ट्रेलिया में बॉलिंग का अनुभव नहीं है, लेकिन चूंकि यह वह मुख्य टीम में है इसलिए उनका खेलना तो तय ही है। बाकी ऑप्शंस में Shami का दावा सबसे मजबूत है और जनता भी चाहती है कि Shami को world cup की टीम में शामिल किया जाए। ऐसे में रोहित खुलकर क्यों नहीं बोल रहे? क्या इस कहानी का कोई दूसरा पहलू भी है जिसे जनता नहीं समझ पा रही? क्योंकि Shami के लिए I P L दो हज़ार बाईस भी ठीक गया था और अनुभव के आधार पर वह भुवी के साथ मिलकर टीम की पेस बॉलिंग को लीड करने के लिए उपयुक्त व्यक्ति भी हैं। ऐसे में मैनेजमेंट या फिर रोहित खुलकर क्यों नहीं बोल रहे? Shami का नाम अनाउंस करने में क्या समस्या आ रही है? या फिर बात ऐसी है कि रोहित ने जो कहा वो बात उतनी भी सच्ची नहीं है जितनी लग रही है? सवाल कई हैं और उम्मीद है कि इन सवालों के जवाब भी मिलेंगे, लेकिन ये जवाब कब मिलेंगे कोई नहीं जानता, और जो बात कोई नहीं जानता वो कोई नहीं जानता। सिंपल। नमस्ते, मैं सूरज हूँ, आप सिली पॉइंट देख रहे थे। आपके लिए ये एपिसोड शूट किया है जतिन ने। शुक्रिया।